अलो नमस्कार बढ़िया विधायक जी मैं पूछ रहा ये जो हमारा उत्तव परदेश को लेकर हाई एलट पर है इसमें जो हमारा लोनी का स्वास केंद्र है इसमें हालात बहुत बुरे हैं इस बारे में आप से वाइट करनी थी मुलाकात करनी है लेकिन मेरा यह कहना है मैं आ सब्सक्राइब करेंगे और आप से बात करेंगे लेकिन आप जो हमारी बात को नोट कर लें कि लोनी में कोरोना वायरस नी कोई वायरस नहीं आतकता जी ना कोई पिल्ली का वायरस आ सकता जो लोगो आतंकी और यह सब चीज है कि लोनी में पहले हालते ना वह भले रहे हों लेकिन कोराइन वायरस नहीं है किसी भी पड़े वायरस नहीं है अगर स्वास्त विभाग की देखें तो लोनी में यह कंट्रोल रूम में बनाया गया था वह बिलुकुल उसमें गंदगी है लेकिन हम आपको कह रहे हैं कि यहां लौनी के अंदर रामराज है यह गौकु ने गुंती है पहले गाय करती थी इसलिए आप यहां भगवान की किर्बास है कोई कोई नहीं आ सकता लौनी में तो यह जो आपने बास कही है इसको हम ऐसा कैसे छापते हैं कि आपने की बात कहा से यह चापो यह मत चापो आपका काम है लेकिन मेरा कहना है कि हमारी खुला चेलेंज है कि कोई वायरस लौनी परविज करके देखें लोगों को है मारना या परिसाल करने चाहता है वायरस हो उन सबके लिए हम काफी है उनको फीक कर देंगे आपको वीडियो टालिया में नो एक बार उने भी देखिए गाफ रश्टाचार की है माने मुखमद्री जी कि मन्सा के अनुसार लौनी में रश्टाचार परमानित होता है तो नहीं मिलेगा ठीक है जी आपके मेरा वास्ताब देखिया गब जाए जरूरा मैं चेक करता हूं ओक की नमश्कार तो